Hello students, welcome to channel सब कुछ नो। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन मैथ का एक्सरसाइज ट्वेल्व सी का फोर्थ क्वेश्चन से आगे का पढ़ाई आज आप लोग कंप्लीट करेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। तो देखिए, इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने क्वेश्चन थ्री तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। तो फोर नंबर क्वेश्चन में देखिए दिया है, आकृति में उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो छायांकित नहीं है। अभी तक आप लोगों ने क्या ज्ञात किया था कि जो छायांकित भाग था उसका क्षेत्रफल आप लोगों ने निकाला था, लेकिन इसमें क्या कहा है कि उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो छायांकित नहीं है। मतलब ये इतना छायांकित वाला का छोड़ के जो छायांकित नहीं है उसका ज्ञात करना है क्षेत्रफल, ये जो खाली वाला है सबका। तो हम लोग क्या करेंगे, वही देखिए, ये पूरा लंबाई यहाँ से यहाँ तक 75 मीटर दे दिया है और चौड़ाई पूरा 24 मीटर दे दिया है। और छायांकित का देखिए ये चौड़ाई 10 मीटर और इसका भी 10 मीटर दिया है। तो हम लोग क्या करेंगे, छायांकित जो भाग नहीं है केवल उसका पूछा है, तो उसका अगर लंबाई हम लोग देखते हैं तो देखिए ये पूरा 75 है और ये 10 है, मतलब 75 में से अगर हम लोग 10 घटा दें तो जो छायांकित नहीं है उसका लंबाई हो जाएगा पैंसठ मीटर। इसी तरह से चौड़ाई भी तो हम लोग लिखते हैं, देखिए कैसे लिखेंगे, हम लोग लिखते हैं देखिए बिना बिना छायांकित बिना छायांकित भाग की लंबाई, छायांकित वाला हम लोग नहीं, बिना छायांकित का लंबाई कितना होगा, देखिए पचहत्तर में ये छायांकित भी आ जा रहा है, तो पचहत्तर में से ये छायांकित देखिए दस है, तो बिना छायांकित भाग की लंबाई कितनी हो जाएगी, हम लोग पचहत्तर में से क्या करेंगे, ये टोटल पचहत्तर है, पचहत्तर में से ये दस को घटा लेंगे, मतलब पैंसठ मीटर जो आ गया ये बिना छायांकित भाग की लंबाई हो गई। और बिना छायांकित भाग की चौड़ाई हम लोग निकाल लेते हैं, बिना छायांकित भाग की चौड़ाई, तो देखिए बिना छायांकित भाग की चौड़ाई, टोटल चौड़ाई 24 है और छायांकित वाले का चौड़ाई देखिए 10 है, तो हम लोग 24 में से जब 10 को घटा लेंगे तो ये हमारा मिल गया बिना छायांकित, मतलब छायांकित को छोड़ के ये मिल गया हमको चौड़ाई। अब यही पूछा था उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो छायांकित नहीं है, तो हम लोग उसी का क्षेत्रफल निकालेंगे तो उसका लंबाई भी मिल गया, उसका चौड़ाई भी हम लोगों ने छायांकित वाला घटा लिया है। तो हम लोग लिखेंगे उस भाग का क्षेत्रफल, उस भाग का क्षेत्रफल जो जो छायांकित नहीं है, उस भाग का क्षेत्रफल जो छायांकित नहीं है कितना हो जाएगा। देखिए उसका लंबाई हो गया, जो छायांकित नहीं है उसका लंबाई हो गया पैंसठ, और आप लोग जानते हैं ये आयत, आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई होता है, चौड़ाई हो गया है चौदह मीटर, दोनों का गुणा हम लोग कर लेते हैं तो 910 क्षेत्रफल है। क्षेत्रफल को हमेशा वर्ग मीटर या मीटर का स्क्वायर लिखते हैं, तो ये आंसर हो जाएगा, ये बिना छायांकित भाग का क्षेत्रफल हो गया। तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव दिया, आकृति में एक राजकीय भवन का मानचित्र दिया गया है, इसमें सड़क को बिंदुदार भाग से दिखाया गया है, सड़क की चौड़ाई दो मीटर है। तो इसमें देखिए पूछा है दो क्वेश्चन, एक सड़क का क्षेत्रफल बताइए, दूसरा क्वेश्चन पूछा है सड़क पर ईंट बिछवाने का खर्च रुपया पैंतालीस प्रति वर्ग मीटर की दर से क्या होगा। तो बारी बारी से हम लोग दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। कहा है कि ये एक राजकीय भवन का ये मानचित्र दिया गया है, मतलब यहाँ देखिए ये मकान है, इसी में देखिए पार्क भी बना हुआ है, और यही बिंदुदार मतलब ये रेखांकित जो हमने किया है ये क्या है, ये सड़क है। कह रहा है कि जो चौड़ाई में दो मीटर है, देखिए यहाँ दो मीटर और यहाँ भी दो मीटर, मतलब इसका चौड़ाई दो मीटर है इस वाले रास्ते का। तो पूछा है सड़क का क्षेत्रफल बताइए, इस सड़क वाले का क्षेत्रफल बताना है तो कैसे बताएंगे। तो आप लोग जानते हैं आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा में चौड़ाई होता है, तो हम लोग देखिए ऐसे इसको निकाल सकते हैं। इस यहाँ पर देखिए इस वाले को हम लोग ऐसे अगर अलग कर दें, यहाँ पर ऐसे अगर लाइन खींच लें तो एक आयत मिलेगा हमको यहाँ से यहाँ तक का, देखिए एक ये आयत मिल जाएगा। देखिए इसमें दो मीटर ये भी दे दिया और ये भी हम लोग निकाल सकते हैं, टोटल बीस है और ये देखिए पंद्रह, इतना पंद्रह है, तो बीस में से ये पंद्रह घटाएंगे तो इसका लंबाई निकल जाएगा और चौड़ाई दिया तो इस वाले का निकाल सकते हैं। फिर देखिए अगर हम लोग यहाँ भी एक लाइन खींच लेते हैं, अगर ऐसे मिला लेते हैं तो एक आयत यहाँ भी बन जाएगा, इसका भी हम लोग क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, इस वाले का भी और इस वाले का भी। और देखिए एक यहाँ पर भी आयत बन गया है, यहाँ पर भी, तो इसका भी, तो यही पूरा रास्ता है। इस तीनों को हम लोग जोड़ देंगे तो रास्ते का क्षेत्रफल निकल जाएगा। सबको अलग अलग तीनों का अलग अलग क्षेत्रफल निकालेंगे और जोड़ देंगे तो पूरे रास्ते का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो हम लोग वही करते हैं। तो हम लोग देखिए इसको निकालेंगे रास्ते का क्षेत्रफल। तो रास्ते का क्षेत्रफल, रास्ता तीन भाग में हमने बांट लिया है, तीन आयत में हमने बांट लिया है इसको। तो तीनों का हम लोग क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, हम लोग इसका नाम लिख लेते हैं। मान लीजिए हमने इसका नाम लिख लिया ए बी सी डी, इस वाले आयत का नाम हमने लिख लिया है ए बी सी डी। इस वाले का मान लीजिए हम लोग लिख लेते हैं कुछ, इस वाले का नाम लिख लेते हैं P Q R S, P Q R S हो गया इस वाले का। और ये वाला बचा है देखिए, तो सी पी, इसका नाम लिख लेते हैं एम और इसका नाम लिख लेते हैं एन, मान लीजिए हम लोगों ने लिख लिया। तो ये तीनों का हम लोग क्षेत्रफल निकाल के सबको जोड़ देंगे। तो लिखेंगे सड़क का क्षेत्रफल, लिखेंगे, पहला क्वेश्चन पूछा है तो लिखते हैं सड़क का, सड़क का क्षेत्रफल बराबर। अब देखिए सड़क का क्षेत्रफल निकालेंगे तो ये तीनों आयत को हम लोग जोड़ लेंगे। तो लिखेंगे आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल प्लस इस वाले आयत का क्षेत्रफल, आयत, इसका मतलब हो गया आयत सी पी एम एन का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल प्लस इस वाले आयत का क्षेत्रफल पी क्यू आर एस है, तो आयत पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल। अब तीनों का क्षेत्रफल हम लोग निकाल के जोड़ लेंगे तो वही सड़क का क्षेत्रफल होगा। तो आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल जब हमको निकालना होगा तो कैसे निकालेंगे, देखिए इसका चौड़ाई दो मीटर दे दिया और ये लंबाई नहीं दिया तो ये भी हम लोग निकाल सकते हैं। देखिए टोटल ये बीस मीटर है, मतलब यहाँ से यहाँ तक बीस है और बीस में से ये देखिए पंद्रह घटा लेंगे तो ये बचेगा। तो हम लोग इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो देखिए लंबाई इसका कितना हो जाएगा, टोटल बीस में से पंद्रह को घटा लेंगे तो बीस में से पंद्रह को हम लोग घटाएंगे तो ये हो गया इसका लंबाई। टोटल देखिए यहाँ से यहाँ तक बीस है, मतलब यहाँ से यहाँ तक बीस है और इतना पंद्रह है, तो बीस में से पंद्रह घटाएंगे तो ये होगा लंबाई। और गुणा में चौड़ाई इसका दो मीटर है तो दो कर लेंगे, फिर प्लस आयत सी पी एम एन का क्षेत्रफल, तो देखिए इसका लंबाई क्या हो जाएगा, ये टोटल तीस है, तो लंबाई क्या हो जाएगा, तीस में से हम लोग घटाएंगे किसको, तीस में से देखिए दो इधर है, चौड़ाई दो इधर है और दो इधर है, तो तीस में से हम लोग चार को घटा लेंगे, ऐसे लिखते हैं, तीस में से हम लोग दो गुणा में दो घटाएंगे, हमको जो चाहिए वही लंबाई हम लेंगे। लंबाई हो गया और गुणा में चौड़ाई क्या है इसका, चौड़ाई दो ही मीटर है। फिर देखिए प्लस आयत पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल, इसका लंबाई देखिए टोटल ये बीस है, बीस में से ये पंद्रह घटाएंगे तो इसका लंबाई निकलेगा, तो बीस में से पंद्रह घटाएंगे और चौड़ाई इसका कितना है, दो ही मीटर है। हम लोग सॉल्व करते हैं इसको, बीस में से पंद्रह घटाएंगे तो पाँच गुणा में दो, फिर प्लस तीस में से चार को जब घटाएंगे तो छब्बीस गुणा में दो, फिर प्लस बीस में से पंद्रह घटाएंगे तो पाँच गुणा में दो। अब देखिए पाँच का दो में गुणा दस, छब्बीस का दो में बावन, फिर प्लस पाँच का दो में दस, सबको जोड़ लेंगे तो बहत्तर मीटर का स्क्वायर या वर्ग मीटर कह सकते हैं। ये हमारा आंसर हो गया सड़क का क्षेत्रफल। तो पहला क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा पूछा है सड़क पर ईंट बिछवाने का खर्च रुपया पैंतालीस प्रति वर्ग मीटर की दर से क्या होगा। तो एक मीटर स्क्वायर का दाम है पैंतालीस, तो बहत्तर मीटर स्क्वायर का बहत्तर में हम लोग पैंतालीस का गुणा कर देंगे। तो हम लोग लिखेंगे सड़क पर सड़क पर ईंट बिछवाने का कुल खर्च बराबर हो जाएगा, देखिए बहत्तर में हम लोग गुणा कर लेंगे पैंतालीस का, जितना आएगा ये इतना रुपया आंसर हो जाएगा। तो देखिए गुणा करने के बाद तीन हजार दो सौ चालीस रुपये आएगा, ये आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना, क्या करना है, इस वाले आयत का मान लीजिए लंबाई और चौड़ाई निकालना है, तो चौड़ाई तो देखिए दो मीटर यहाँ दे ही दिया है, लंबाई नहीं दिया है, तो टोटल ये लंबाई यहाँ से यहाँ तक दे दिया, देखिए बीस यहाँ से यहाँ तक, और ये भी दे दिया पंद्रह, तो टोटल में से जब ये पंद्रह घटाएंगे तो इसका निकल जाएगा। तो इसी तरह से हमने सबका निकाल लिया है और फिर हमने सॉल्व किया है। इसको अच्छे से आप लोग समझ सकते हैं। अब हम लोग last question, question number six को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अमरूद के एक बाग की लंबाई 180 मीटर और चौड़ाई 120 मीटर है। हम लोग पहले एक फिगर बनाते हैं।
कह रहा है कि 180 मीटर है उसका लंबाई, तो देखिए यहाँ से यहाँ तक हम लोगों ने बना लिया 180 मीटर। चौड़ाई भी देखिए दे दिया 120 मीटर। तो हम लोग यहाँ से यहाँ तक जो चौड़ाई है इसको बना लेते हैं, 120 मीटर दे दिया है। अब देखिए कहा बांध के बीचों बीच एक दूसरे को समकोण पर काटते हुए तीन मीटर चौड़े दो रास्ते हैं। समकोण पर काटते हुए बीचों बीच दो रास्ते हैं, तो मतलब इस तरह से रास्ता आप लोग बनाएंगे। एक रास्ता ये हो गया, समकोण पर काटते हुए मतलब एक ऐसे है तो एक ऐसे होगा। समकोण पर काटते हुए देखिए दो रास्ते हैं। कह रहा है कि तीन मीटर चौड़े हैं, ये जो रास्ते हैं ये कैसे हैं, तीन मीटर चौड़े हैं, तीन मीटर है और यहाँ भी तीन मीटर है। अब देखिए रास्ते पर मिट्टी डलवाने का खर्च 12 प्रति मीटर स्क्वायर की दर से ज्ञात करना है, कितना खर्च आएगा रास्ते पर मिट्टी डालने का। तो पहले हम लोग तो रास्ते का क्षेत्रफल निकालेंगे तभी पता चलेगा कि कितना मिट्टी डालना, कितना खर्च आएगा। तो हम लोग लिखते हैं लंबाई के सापेक्ष, लंबाई के सापेक्ष रास्ते का क्षेत्रफल बराबर, ये लंबाई के सापेक्ष रास्ते का क्षेत्रफल कितना होगा, लंबाई के सापेक्ष पूछा है तो इस वाले का हम लोग क्षेत्रफल निकाल रहे हैं, इस वाले का। तो इसका लंबाई देखिए दे दिया है यहाँ से यहाँ तक का जो लंबाई है 180 और चौड़ाई इसका दे दिया है तीन, तो हम लोग लिखेंगे 180 गुणा में तीन, तो 540 मीटर का स्क्वायर हो गया इस वाले का क्षेत्रफल लंबाई के सापेक्ष। अब हम लोग क्या करेंगे, इस चौड़ाई के सापेक्ष जो रास्ता है इसका क्षेत्रफल निकालते हैं, तो लिखेंगे चौड़ाई के सापेक्ष, चौड़ाई के सापेक्ष रास्ते का क्षेत्रफल बराबर, देखिए चौड़ाई के सापेक्ष रास्ते का क्षेत्रफल हम लोग निकालेंगे इस वाले का, ऊपर से नीचे की तरफ जो रास्ता है, तो इसका देखिए लंबाई दे दिया 120 और चौड़ाई तीन, तो हम लोग लिखेंगे 120 गुणा में तीन, तो 360 मीटर का स्क्वायर इसका क्षेत्रफल हो गया। तो कुल रास्ते का क्षेत्रफल कितना होगा ये निकालेंगे, लिखेंगे कुल रास्ते का, कुल रास्ते का क्षेत्रफल बराबर, देखिए कुल रास्ते का क्षेत्रफल क्या होगा, दोनों क्षेत्रफलों को जोड़ेंगे और बीच वाला को घटाना पड़ेगा, ये बीच का घटाना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि ये दोनों तरफ से आ रहा है इसलिए। तो हम लोग दोनों क्षेत्रफल, जब कुल रास्ते का क्षेत्रफल निकालेंगे तो दोनों क्षेत्रफल को जोड़ के देखिए 540 प्लस 360 माइनस करेंगे उसमें से कितना, ये बीच वाले का क्षेत्रफल, बीच वाले का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, तीन ये है तीन ये है, मतलब तीन गुणा में तीन, ये बीच वाले का क्षेत्रफल हो जाएगा। दोनों को जोड़ते हैं तो 900 माइनस में तीन में तीन का गुणा करेंगे तो 9, तो 900 में से 9 को घटाएंगे आठ सौ इक्यानवे मीटर का स्क्वायर, ये निकल गया क्षेत्रफल, कुल रास्ते का क्षेत्रफल। हमको बताना क्या है, रास्ते पर मिट्टी डलवाने का खर्च, तो लिखेंगे रास्ते पर मिट्टी, रास्ते पर मिट्टी डलवाने का कुल खर्च बराबर, देखिए एक मीटर स्क्वायर का दाम बारह है तो इतना मीटर स्क्वायर आया है, हम लोग इसी में बारह का गुणा कर देंगे, जो आएगा उतना रुपया आंसर हो जाएगा। ये जब हम लोग गुणा करते हैं तो दस हजार छः सौ बानवे रुपये ये आता है, ये आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है। ये एक्सरसाइज पूरा कंप्लीट हुआ। अगले पार्ट में आप लोग अगला एक्सरसाइज और उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।